नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं S P nine news. स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर से। क्या चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ये बात समझ रहे हैं कि विपक्ष दो हज़ार चौबीस से पहले मजबूत हो रहा है और विपक्षी पार्टियों का लगातार मजबूत होना क्या ये जाहिर तौर पर इशारा करता है कि आने वाले समय के अंदर सबसे बड़ा जो नुकसान है अब सत्ता पक्ष को होगा? कैसे? सत्ता पक्ष यानी कि बीजेपी धीरे धीरे पिछड़ती चली जा रही है। अभी हाल ही में कई चुनाव के नतीजे सामने आए हैं, जिनमें हिमाचल का विधानसभा चुनाव, दिल्ली एम सी डी के चुनाव के नतीजे, यू पी में कई उपचुनाव हुए और जिस तरीके के नतीजे आए हैं वो जाहिर तौर पर बता रहा है कि जनता बीजेपी से परेशान हो गई। क्या वजह है कि एक वक्त में मोदी लहर चला करती थी, एक वक्त में भाजपा की लहर थी, उसके बाद ये लहर खत्म हो गई है। उसके बाद जनता का जो सारा रुझान है वो विपक्ष की तरफ हो रहा है। दरअसल काफी समय से हम देख रहे हैं कि देश में ऐसे बहुत सारे मुद्दे हैं जिसको सरकार ने कभी उठाया नहीं। जिन राज्यों में बीजेपी की सरकार है वहां पर भी खास तौर से नहीं उठाया गया। यही वजह आप देखने को निकल कर सामने आ रही है कि जो अभी की तस्वीर है वो ये जाहिर तौर पर बता रही है कि प्रशांत किशोर ये बात देख रहे हैं कि विपक्ष बेरोजगारी, महंगाई, शिक्षा, स्वास्थ्य जैसे तमाम मुद्दों को उठाता नजर आ रहा है। और जाहिर तौर पर देखा जाए तो इन तमाम मुद्दों को उठाने के बाद एक बात तो समझ में आ गई है कि जनता ने धीरे धीरे हिंदू मुसलमान धर्म जाति से हटकर मुद्दों पर फोकस करने का काम किया है। और दिल्ली में इतने वक्त से एम सी डी के अंदर भाजपा जिस तरह से रह रही थी उसका पूरा किला ध्वस्त किया आम आदमी पार्टी ने। ये जाहिर तौर पर बताता है कि आने वाले समय के अंदर सबसे बड़ा जो फायदा है वो विपक्ष को होगा। प्रशांत किशोर भी विपक्ष की जीत की बात कर रहे हैं। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।